एक बार फिर हरियाणा के पानीपत में अचानक भयंकर आग लगने की खबर सामने आई है और यह हादसा इतना भयावह रहा कि इस अग्निकांड में दुकान में रखे करोड़ों का सामान जलकर राख हो गया। बता दें, पानीपत के गोहाना रोड स्थित सुविधा के शोरूम में देर रात भयंकर आग लग गई। आग के कारण शोरूम में लगा 15 करोड़ का सामान जलकर खाक हो गया। बताया जा रहा है कि आग शोरूम में बेसमेंट से शुरू हुई और धीरे धीरे तीन मंजिला शोरूम को अपने आगोश में ले लिया। आग लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं लग पाया है। जानकारी देते हुए शोरूम के मालिक ने बताया कि उनके पास दो बजे सिक्योरिटी गार्ड का फोन आया था, जिसने बताया कि शोरूम से धुआं निकल रहा है। साथ ही बताया, तीन मंजिला शोरूम में लगभग पंद्रह करोड़ रुपए के ब्रांडेड कपड़े थे।
जब धुआं आया तो चौकीदार ने फ़ोन किया और हम आ गए उसके बाद हमें कुछ नहीं पता लगा।
सर ये सूचना किस समय की बात है ये?
ये दो बजे की बात है।
ये अभी आपके ऊपर इतनी संभावना तो आप ऊपर तो दो फ्लोर है ना सर इसके?
ती, तीन फ्लोर है टोटल।
तीन फ्लोर है।
हाँ।
तो मतलब नीचे तो नीचे जो था वो आप वाला था सर?
तीनों हमारे थे।
तीनों अपने।
हाँ।
तो किस समय फ़ोन किया सर? फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ टाइम पे आ गई?
टाइम पे आ गई थी।
पुलिस पुलिस।
पुलिस भी आ गई पूरी फोर्स आ गई थी।
बता दें, बेसमेंट में लगी आग थोड़ी ही देर में फैलती चली गई और एक बड़ा रूप ले लिया। आग पर काबू पाने के लिए पानीपत की रिफाइनरी थर्मल और करनाल जिले की सभी फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंची।
सूचना आई थी हमारे पास दो ढाई बजे के करीब कि सुविधा में आग लग गई है तो उसी समय आ, सभी विभाग हरकत में आ गए थे। फ़ोन आ, हमने कंट्रोल से डीसी ऑफिस वगैरह में सभी को कॉल कर दिया था फायर में और गाड़ियाँ भी उसी समय आ गई थी लेकिन अंदर कपड़ा है मेरे ख्याल से इसलिए समय लग रहा है इसको बुझाने में। काफ़ी गाड़ियाँ लगी हुई हैं घरौंडा से भी आ रही हैं एनएफएल से रिफाइनरी से सभी फायर टेंडर्स यहाँ पर आ गए हैं और लगे हुए हैं।
जानकारी के अनुसार अब तक आग लगने के कारणों का पता नहीं चल पाया है। फिलहाल सभी पहलू की जांच की जा रही है।